दोस्तो नमस्कार आपका यूट्यूब विमला देवी चैनल में एक बार फिर से हारदिक स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में गुलाबास का पेड़ देखना या गुलाबास का फोधा देखना उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि यदि वो दीखता है सपन में आप देखते हैं तो उसका क्या मतलब होता है दोस्तो जब हम सोई रहते हैं पता नहीं तरह तरह कि हमें स्वपन आते हैं आते रहते हैं जाने हम कहां कहां घूमते हैं जो हमने जाने अन जाने में कभी देखे भी नहीं है ऐसे ऐसे पहार देखते हैं ऐसे ऐसे फूल देखते हैं ऐसे ऐसे पोधे देखते हैं जो इनके हमन कभी कलपना भी नहीं की है ऐसे स्वपन हमें सपने में आते है चली हम ऐसे ही कुछ मीनिंग आपके लिए लेकर आए है सपनों की जो आपने सपने देखी होंगे और उनका मीनिंग क्या होता है क्या आपके वो संकेत करते हैं आपकी लाइप में क्या होने के संकेत करते हैं, ऐसे ही कुछ सपनों का मीनिम मैं आपको बताऊंगी. चलिए आज जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से सपने में गुलाबास का पेर देखना या पोधा देखना. दोस्तों यदि आप सपने में देखते हैं, अक्सर लोग गुलाबास का पोधा घर में रखना भूष सुब मानते हैं, यदि वैस्वपन में आता है, तो उसका मतलब है कि बहुत ही सुब्स्वपन है, यह तरीन सुब्स्वपन है, यदि आप इसे स्वपन में देखते हैं, इसका मतलब है आपको धनलाब के संकेत है, आपके व्यापार में उन्नती के संकेत है, आपका ये अच्छा और सुब्स्वपन माना जाता है, आप सीग्र ही धन्वान होने के संकेत है, यदि आप इसको स्वपन में देखते हैं, आपको अर्थलाब होने के संगेत है, यानि कि एक अच्छा सुब स्वपन यह माना जाता है, सपने में हरा भरा, यदि आप इसे गुलाबास का पोधा या पेड देखते हैं, लगाते हैं सपने में, ऐसा कुछ देखते हैं, दोस्तो मेरी दीवी जानकारी अगर आपको पसंद राई हो तो लाइक करे, सब्सक्राइब करे, कमेंट करे, सेयर करे, बैल आइकन को दबाए, धन्यवाद दोस्तों